हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो uttarakhand assistant accountant यानी सहायक लेखाकार की तैयारी करने वाले कैंडिडेट्स के लिए है। आप में से बहुत से कैंडिडेट्स ये पूछ रहे थे कि इसकी नई भर्ती कब आ रही है और आपके पास बहुत सारे क्वेरीज थे कि नई भर्ती कब आ रही है, इसकी तैयारी कैसे करें, इसका एग्ज़ाम कब तक हो सकता है। तो इन सभी क्वेरीज को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को आपको ध्यान से देखना है ताकि हर चीज़ आपको अच्छे समझ में आ जाए। आगे बढ़ें उससे पहले एक छोटा सा अपडेट दे दें, उसके बाद हम इस पर डिस्कस करते हैं। जो कैंडिडेट्स assistant accountant यानी सहायक लेखाकार भर्ती की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए GS Gyan Tube चैनल पर test series crash course launch कर दिया गया है। यह टेस्ट सीरीज और क्रैश कोर्स हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल है, तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं ज्वाइन कर सकते हैं। एडमिशन आज से शुरू हो गया है। आ, उसके लिए करना क्या है, ये व्हाट्सएप नंबर दिख रहा है, इस व्हाट्सएप नंबर पर आपको अपना नाम, test series assistant accountant crash course assistant accountant लिख करके भेज देना है। वहाँ पर आपको जरूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आगे डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि इसकी नई भर्ती कब तक आ रही है। तो आ, बहुत से लोगों का कहना है कि आ, ये इलेक्शन जो होने वाला है उसके पहले इसकी वैकेंसी आ जाएगी। कुछ लोग कह रहे हैं कि इसकी वैकेंसी बाद में आएगी। तो इस तरह से आ, बहुत तरह के लोग हैं जो कि इस तरह की बातें करते हैं। आप में से ही बहुत से लोग कहते हैं कि आ, इसकी भर्ती पहले आएगी, कुछ लोग कहते हैं बाद में आएगी। तो आपको जानकारी के लिए बता दें, इसकी भर्ती कभी भी आए तो उस पर आपको ज़्यादा फोकस नहीं करना है, बल्कि आपको अपनी तैयारी पर फोकस करना है। आ, ये ध्यान रखना है कि आ, ये सिलेबस जो है इसका बहुत बड़ा है। अभी आपने देखा होगा UKSSSC द्वारा समूह की भर्ती निकाली गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका लास्ट डेट फॉर्म भरने का जो है thirty first December two thousand twenty three है और इसका एग्ज़ाम डेट देख सकते हैं thirty first January two thousand twenty four, यानी एक महीने में इसका एग्ज़ाम हो रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि एक महीने में आप कैसे तैयारी कर पाएंगे। तो इस तरह अगर assistant accountant की वैकेंसी आ जाती है, नोटिफिकेशन आ जाता है, एक महीने में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाएगा, तो आप क्या करेंगे? एक महीने में तो तैयारी हो नहीं सकती है। तो आप लोग अपनी तैयारी पर फोकस करिए, ये मत देखिए कि इसका नोटिफिकेशन इलेक्शन के पहले आ जाएगा तो अच्छा रहेगा या बाद में आएगा तो अच्छा रहेगा। अभी आपके पास जो टाइम मिला हुआ है आ, उसको अच्छे से यूटिलाइज़ करिए और अपनी तैयारी अच्छे से करिए। पॉसिबिलिटी यही है कि इसका जो भर्ती है इलेक्शन के बाद ही आएगा हमें लगता है, लेकिन भर्ती तो आनी ही है। तो अभी के लिए आपको ये ध्यान रखना है कि तैयारी आप अच्छे से कीजिए, क्योंकि इसका सिलेबस इतना बड़ा है। लास्ट ईयर हम लोगों ने जो तैयारी कराई थी उसमें करीब लग गया था आठ से दस महीने तैयारी करने में, जिसमें कि 45 टेस्ट हमने कंडक्ट कराया था। हमारे जो टेस्ट सीरीज करा, कराया जाता है उसमें 45 टेस्ट है। पिछली बार भी 45 टेस्ट था, इस बार भी 45 टेस्ट है। पहले राउंड में हम एक से ग्यारह यूनिट तक तैयार वो यूनिट वाइज टेस्ट लेते हैं। उसके बाद दूसरा राउंड भी चलाते हैं तो उसमें भी एक से ग्यारह यूनिट तक, फिर तीसरा राउंड चलाते हैं तो एक से ग्यारह यूनिट तक। ये पूरा तीन राउंड में यानी थर्टी थ्री टेस्ट हो जाता है। उसके बाद बचा जो बारह टेस्ट वो आपका फुल लेंथ टेस्ट होता है। इस तरह से पूरे सिलेबस को हम तीन राउंड में कंप्लीट करा देते हैं, यानी तीन बार उसी सिलेबस को आप तैयार करते हैं अच्छे से। पहली बार मान लो तैयारी किया आपने चालीस परसेंट तैयार हो गया, दूसरी बार तैयार किया हो सकता है आपने पचास साठ परसेंट कवर कर लिया सिलेबस। तीसरा राउंड में आपने जब इसको तैयार किया तो हो सकता है अस्सी नब्बे परसेंट तैयार कर लिया। तो इससे क्या होता है, इतना पर्याप्त है सिलेक्शन के लिए। तो इस तरह से आपकी तैयारी अच्छे से हो जाती है।
और वीकली टेस्ट लिया जाता है, यानी एवरी सैटरडे जब टेस्ट होता है तो एक सप्ताह जो टाइम आपको मिल जाता है उसमें एक यूनिट आप अच्छे से पढ़ते हैं और उससे रिलेटेड एम सी क्यूज़ लगाते हैं और उसके बाद टेस्ट में पार्टिसिपेट करते हैं, तो आप धीरे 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 क्या होता है आप इम्प्रूव करते हुए चले जाते हैं। और फोर्टी फाइव टेस्ट का मतलब होता है एक टेस्ट में आपका हंड्रेड क्वेश्चन, यानी चार हज़ार पाँच सौ क्वेश्चन की तो आपको टेस्ट के माध्यम से प्रैक्टिस करा देते हैं पूरे सिलेबस को, जिसमें हिंदी का भी होता है और आपका जो एक से ग्यारह यूनिट तक जो कॉमर्स का है वो तो रहता ही रहता है। तो इस तरह से जब तीन बार पूरा तैयार करते हैं, फिर फुल लेंथ टेस्ट देते हैं, तो एक आम बच्चे जो दूसरे बच्चे हैं उसकी तुलना में आपका जो स्थिति रहती बेटर रहती कह सकते हैं, तो आप अच्छा परफॉर्म कर पाते हो। अगर आप ये सोचते हैं नोटिफिकेशन आ जाए उसके बाद फॉर्म भर लें फिर तैयारी शुरू करें, तो हमें नहीं लगता कि आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने लायक रहेंगे। बहुत से कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो हमें बताते हैं, फ़ोन करते हैं, मैसेज भी करते हैं कि हमारा एक नंबर से रह गया, कोई कहते हैं आधा नंबर से रह गया या दो नंबर से रह गया, इस तरह बोलते हैं। तो आप सोचिए कि अगर थोड़ा सा पहले से कॉन्शियस होकर के प्लान के तहत कह सकते हैं, पूरी प्लानिंग के तहत तैयारी किए होते तो शायद उनका सिलेक्शन हो गया होता और आप अभी जो है ज्वाइनिंग लेटर का वेट कर रहे होते। तो यही है कि आप जो है तैयारी अच्छे से कीजिए, क्योंकि ये सिलेबस इतना बड़ा है कि कम से कम छः से आठ महीना लगेगा अगर अच्छे से डेडिकेशन के साथ तैयारी करेंगे। जैसे आपने देखा हो यूपीएससी के बच्चे हैं या स्टेट पीसीएस के बच्चे हैं, वो साल भर पहले से प्लानिंग कर लेते हैं कि हमें इस एग्जाम को क्रैक करना है, उसी के हिसाब से तैयारी करते हैं, नोटिफिकेशन का वेट नहीं करते हैं। उसको वो क्या करते हैं, पहले सिलेबस को कवर करते हैं। तो वैसे ये भी है, इसमें भी आपको टाइम लगेगा तैयार करने में पूरा। ये मान के चलिए छः सात महीना आप अच्छे से लग करके रोज़ छः से सात घंटा आठ घंटा देंगे तब जाके छः सात महीने में तैयार कर पाएंगे। तो अभी आपका पूरा फोकस होना चाहिए कि आप इस पूरे सिलेबस को कवर करिए, तैयार कीजिए, उसके बाद आप एग्ज़ाम में बैठेंगे तो बेटर रहेगा। और अगर नोटिफिकेशन आ जाए उसके बाद तैयारी करना शुरू करेंगे तो हमें नहीं लगता कि आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे एग्ज़ाम में। तो आप समझ सकते हैं, जैसे हमने बताया कि फोर्टी फाइव टेस्ट में हमने क्या किया, पूरे सिलेबस को तीन राउंड बच्चों को तैयार किया। तो वो बच्चे और वो बच्चे दूसरी तरफ जो अभी नोटिफिकेशन का वेट कर रहे हैं, नोटिफिकेशन आने के बाद तैयारी शुरू करेंगे, उनमें उनमें बहुत बड़ा फ़र्क हो जाता है, ज़मीन और आसमान का फ़र्क हो जाता है। और दसवीं बारहवीं का एग्ज़ाम नहीं है कि जिसमें आप बैठेंगे साठ परसेंट लाएंगे फर्स्ट क्लास पास हो जाएंगे। ये एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है, इसमें आपको मेरिट में आना होता है, इसलिए आपको पूरा सिलेबस कवर करना होगा और अच्छे से तैयारी करना होगा, तभी आपका सिलेक्शन होगा। I hope हमारी बातें आपको समझ में आ गई है। और जब भी इसका नोटिफिकेशन आएगा तो ये मान के चलिए उसका एक से डेढ़ महीने में एग्ज़ाम हो जाएगा। पूछते नहीं एग्ज़ाम कब तक होगा, तो नोटिफिकेशन जैसे आता है उसके एक महीने या डेढ़ महीने दो महीने के अंदर ही एग्ज़ाम हो जाएगा। तो अगर नोटिफिकेशन आने के बाद तैयारी करेंगे तो मुश्किल हो जाएगा, इसलिए आपको ध्यान रखना है, तैयारी आपको बिल प्लान करना है। और तैयारी के लिए कहाँ से सोर्सेस कलेक्ट करें, या आप ये बता दें आपको, सबसे पहले आप ग्यारह बारह की जो सिलेबस पढ़े हैं, कॉमर्स बैकग्राउंड से रहे हैं तो उसको आप कवर करिए। फिर ग्रेजुएशन लेवल में जो पढ़ा है उसको पढ़िए, यानी आप जो बुक्स हैं उसी को बेसिक रखिए, क्योंकि उसको आपने एक बार पढ़ लिया है, उसको एक बार तैयार कर रखा है, उसको रिवीजन करने में बहुत आसानी हो जाती है।
और बाकी हम जो टेस्ट सीरीज वगैरह में आपको प्रोवाइड करते हैं वो सब चीज़ें तो आप करोगे ही करोगे। टेस्ट सीरीज और क्रैश कोर्स में जो भी हम लोग प्लानिंग देते हैं उसी के अकॉर्डिंग आपको चलना है। जैसे हमने दे दिया कि फर्स्ट यूनिट आपको एक वीक में तैयार करना है, उससे रिलेटेड टेस्ट होगा तो आप उसी को उस टाइम में तैयार करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जब दूसरा यूनिट का टेस्ट होगा तो उसको दूसरे यूनिट तैयार करेंगे। तीसरा यूनिट का जब हम देते हैं प्लान तो उसके हिसाब से तीसरा यूनिट तैयार करेंगे। इस तरह से एक एक यूनिट को आप अच्छे से तैयार करते हुए आगे बढ़ेंगे तो हमें लगता है कि एक टाइम आएगा कि आपका पूरा सिलेबस आपके ग्रिप में रहेगा, आप उसको अच्छे से तैयार करके रखेंगे, एग्जाम में बैठेंगे, बेटर परफॉर्म रहेगा। इसी का नतीजा है, पिछले साल हमने ऐसे ही तैयारी कराया था जिसका परिणाम यह हुआ कि बहुत से बच्चे सेलेक्ट हो गए और उनका ज्वाइनिंग होने वाला है। तो आप भी इस तरह से चैनल से जुड़ करके तैयारी कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज और क्रैश कोर्स लॉन्च कर दिया गया, इसको ज्वाइन कर सकते हैं। अब बहुत से बच्चे पूछ रहे हैं फीस कितना है, तो फीस एकदम नॉमिनल चार्ज रखा है, सिर्फ पाँच सौ रुपये रखा है हमने, ओनली फाइव हंड्रेड रखा है, जिसमें आपको फोर्टी फाइव टेस्ट मिलेगा और पूरा यूनिट जो है एक से ग्यारह तक का जो यूनिट है वो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में नोट्स भी मिलेगा और प्रैक्टिस सेट मिलेगा। ये सब चीज़ें हैं और आपको टाइम टू टाइम गाइड भी करते रहे कैसे कैसे तैयारी करना है, तो ये सब सारी चीज़ें मिलेंगी और वीडियो वगैरह जो मिलेगा वो तो चैनल पर अपलोड होगा। तो आई होप हमारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि नया नया अपडेट्स आपको मिलता रहे और वीडियो अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए ताकि उनको भी इसके बारे में जानकारी मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए GS Gyan Tube चैनल जुड़ने के आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।